So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीवो फ़ोन में अगर आपको No Registered On Network का एरर आता है तो इसके रीजंस क्या है और इसके सॉल्यूशंस क्या है, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब भी आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है No Registered On Network की, तो इसके दो रीज़न्स हो सकते हैं। पहला रीज़न तो ये है कि जो आपका सिम कार्ड है वो अभी तक एक्टिवेट नहीं हुआ। अगर आपका नया सिम कार्ड है वो अगर एक्टिवेट नहीं हुआ तो इस टाइप का इशू आपको देखने को मिल सकता है। और इसका सॉल्यूशन यही बनता है कि आपको सिम कार्ड को चालू कराना है। जैसे आपका सिम कार्ड चालू हो जाएगा आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। और अगर आपका सिम कार्ड पुराना है, ऑलरेडी चालू था, फिर अचानक से इस टाइप का एरर आता है, तो सिंपल आपको अपने वीवो डिवाइस की सेटिंग्स को ओपन करना है, थोड़ा स्क्रॉल करें, सिस्टम पे क्लिक करें, रीसेट ऑप्शंस पे क्लिक करें और एक बार आल सेटिंग्स को रीसेट करें। इससे पहले आप एक बार रिस्टार्ट करके भी ट्राई कर सकते सकते हैं। देन सेकेंड सॉल्यूशन, आप एक बार आल सेटिंग्स को रीसेट कर दीजिए। ठीक है, सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है, हंड्रेड परसेंट आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.